बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तकबाल है आपके फेवरेट क्विज शो Sawalon Ka Safar में। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम सब में सबसे मालदार शख्स वो है जो हिर्स और लालच का असीर ना हो। इसी बेहतरीन हदीस के साथ आइए हम आगाज़ करते हैं हमारे आज के एपिसोड का और मिलते हैं हमारी आज की पार्टिसिपेंट से। आज हमारे साथ हमारे शो में है सिस्टर Tasneem Zehra. सलाम अलैकुम सिस्टर,
वालेकुम अस्सलाम।
Welcome to Sawalon Ka Safar.
Thank you.
Sister, अपने बारे में हमें कुछ बताइए प्लीज़।
मेरा नाम Tasneem Zehra है और मैं फ़िज़ियोथेरेपिस्ट का फ़र्स्ट ईयर मेडिकल स्टूडेंट हूँ और मुझे रीडिंग करना, चीज़ें एक्सप्लोर करना, ट्रैवल करना बहुत पसंद है।
रीडिंग, ट्रैवलिंग, एक्सप्लोरिंग पसंद है, तो अब तक क्या क्या कहाँ कहाँ ट्रैवल कर चुकी हैं आप?
इंडियाज़ में बहुत सारी सिटीज़ में मैं जा चुकी हूँ और मुझे आउट ऑफ इंडिया भी ट्रैवल करना है इन फ्यूचर एक अच्छा करियर बनाने के बाद।
ओके, इंशाल्लाह जब आप फिजियोथेरेपिस्ट अच्छी बन जाएंगी, सेटल हो जाएंगी लाइफ में, then you want to travel and explore.
या
उसके अलावा दीनी इल्म कैसे हासिल करती हैं आप?
दीनी इल्म के लिए मजलिस सुनते हैं और क्लासेस तो हमारे एरिया में नहीं है, बट कुरान और हदीसें पढ़ा है मैंने थोड़ी बहुत, उससे।
घर में ही पढ़ाई कर लेती हैं आप, मजलिसों में जो नॉलेज मिलती है वो, और Channel WIN से भी ऑफ कोर्स।
हाँ, और WIN TV से भी, Channel WIN.
चलिए, हम उम्मीद करते हैं आपका ये नॉलेज आपका साथ दे और आप आज का सफ़र बहुत ईजीली कंप्लीट कर पाए।
जी,
All the best.
Thank you.
शुरू करें आज का सफ़र।
यस.
शो के रूल से तो आप वाकिफ़ ही होंगी, है ना? आपकी हेल्प के लिए आपके पास 3 लाइफ लाइन है। किसी भी क्वेश्चन में आपको डिफ़िकल्टी है तो आप अपनी लाइफ लाइन का इस्तेमाल कर सकती हैं।
ओके.
शुरू करते हैं आज का सफ़र और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। आज के एपिसोड का पहला सवाल आपके लिए आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। इनमें से किस नबी को ऐलान नबूवत के पहले से ही सादिक और अमीन पुकारते थे? ए हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, बी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम।
सी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
कॉन्फिडेंट?
या।
महफूज कर लूँ? कंप्यूटर ऑप्शन सी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन सी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका बिल्कुल सही जवाब है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी नबूवत के ऐलान से पहले ही उनकी जो क्वालिटीज़ थी, सादिक और अमीन के नाम से ही लोग उन्हें बुलाते थे। ओके, बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ।
ओके।
इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम किस इमाम के बेटे हैं?
ऑप्शन ए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी इमाम हसन अलैहिस्सलाम या फिर ऑप्शन डी इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम।
ऑप्शन ए ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम।
कॉन्फिडेंट?
या।
महफूज कर लूँ?
जी।
कंप्यूटर ऑप्शन ए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को महफूज करिए और हमें बताइए सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन ए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इसका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है। Which is the biggest planet in solar system? A Mars, B Jupiter, C Saturn या फिर D Neptune.
B Jupiter.
Confident?
Yes.
महफूज कर लूँ?
जी।
कंप्यूटर ऑप्शन बी जुपिटर को महफूज करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन बी जुपिटर इसका बिल्कुल सही जवाब है। Jupiter is the biggest planet in the solar system.
Yes.
बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। इनमें से कौन से नबी एक दूसरे के भाई नहीं है? ए हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, सी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, या फिर डी ये सब।
इनमें से भाई नहीं है नबी।
हाँ, ये जो दो नबियों के नाम दिए गए हैं, क्वेश्चन पूछ रहा है आपको कि ये जो दो नाम है इसमें से कोई एक वो भाई नहीं है या फिर ये सभी भाई नहीं है।
Option C.
Confident?
Yes.
महफूज कर लूँ?
जी।
कंप्यूटर ऑप्शन सी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को महफूज करिए और हमें बताइए सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन सी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम इसका बिल्कुल सही जवाब है। ये दोनों आपस में भाई नहीं हैं। फिर क्या रिलेशन है इन दोनों का?
इनका रिलेशन नहीं पता, बट मे बी ये कुछ है, मे बी शायद ये इनके
ये बाप बेटे हैं। हज़रत ज़करिया उनके वालिद हैं और हज़रत याह्या उनके बेटे हैं।
अच्छा,
ओके, बाकी जो दो हैं हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वो भाई है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम वो भी भाई है, बट ये दोनों जो है वो बाप बेटे हैं।
इसमें भाई हैं, वो भी भाई हैं। ओके।
बढ़ते हैं इस लेवल के आखिरी सवाल की तरफ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत इनमें से किस जगह हुई? A Mecca, B Medina, C Jeddah या फिर डी मिस्र।
Medina A.
Confident?
Yes.
Option A is Mecca, option B is Medina.
Sorry, Medina.
Option B Medina.
Yes.
कंप्यूटर ऑप्शन बी मदीना को महफूज करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन बी मदीना इसका बिल्कुल सही जवाब है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत मदीना में हुई है। इसी के साथ बहुत ही आसानी से आपने हमारा लेवल 1 कंप्लीट कर लिया है। How are you feeling now?
Feeling good.
Feeling good?
Yes.
More confident?
Yeah.
तीनों लाइफलाइन भी बची हुई है, तो लेवल 2 तो बहुत इजीली क्लियर हो जाएगा, है ना?
इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह। लेवल 2 शुरू करने से पहले हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। नाजरीन कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. नाजरीन, हमारे साथ है सिस्टर Tasneem Zehra, जिन्होंने हमारा लेवल 1 कंप्लीट कर लिया है बिना किसी लाइफलाइन के इस्तेमाल के साथ। अब हम शुरू करेंगे उनके साथ लेवल 2। सिस्टर रेडी है आप?
यस।
लेवल 2 का पहला सवाल आपके लिए आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर। इनमें से किस नबी ने जादूगर से मुकाबला करके उन पे फ़तह हासिल की? ए हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, बी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम या फिर डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम।
डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम।
कॉन्फिडेंट?
यस।
महफूज कर लूँ?
जी।
कंप्यूटर ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को महफूज करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इसका बिल्कुल सही जवाब है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ही जादूगर के सामने मुकाबला किया था। वो बहुत ही फेमस वाक़या है, I am sure आपको पता होगा, और उस टाइम पर उनको फ़तह हासिल हुई।
यस, हाँ।
बढ़ते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। ये एक ऑडियो क्वेश्चन है, आपको एक ऑडियो सुनाया जाएगा जो कि सूरह हुमज़ा का है। आपको वो ध्यान से सुनना है और बताना है कि वो कौन सी आयत है सूरह हुमज़ा की। रेडी है आप?
जी।
Computer please play the. आपके चार ऑप्शन हैं, option A second, option B fourth, option C sixth या फिर option D eighth.
Option A.
Option A second महफूज कर लूँ?
Yes. जी।
कंप्यूटर ऑप्शन ए सेकंड को महफूज करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं। ऑप्शन ए सेकंड इसका बिल्कुल सही जवाब है। ये सूरह हमज़ा की सेकंड आयत थी। बढ़ते हैं एट्थ क्वेश्चन की तरफ। इनमें से किस नबी ने अपनी कुल्हाड़ी से पत्थर के बने हुए खुदाओं को तोड़ डाला? ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, सी हज़रत हुद अलैहिस्सलाम या फिर डी हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम।
इनमें से किस नबी ने कुल्हाड़ी से पत्थर के बने हुए खुदाओं को तोड़ डाला? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत हुद अलैहिस्सलाम या फिर हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम।
कंफ्यूजन है।
कंफ्यूजन है, क्या लगता है कौन से दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है?
बी और डी में।
बी और डी। आपको लगता है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम है या फिर हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम है?
जी।
क्या करना चाहेंगे? आपकी तीनों लाइफलाइन अभी भी बाकी है।
लाइफलाइन।
लाइफलाइन यूज़ करेंगी?
जी।
कौन सी लाइफलाइन का इस्तेमाल करना है?
50-50।
50-50?
जी।
कंप्यूटर, हमारी पार्टिसिपेंट आपकी लाइफलाइन 50-50 का इस्तेमाल करना चाहती है। आप दो गलत जवाबों को मिटा दीजिए। तस्नीम, अब आपके दो ऑप्शन हैं, ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और बी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम।
बी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम।
कॉन्फिडेंट?
जी।
महफूज कर लूँ?
जी।
कंप्यूटर, ऑप्शन बी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को महफूज करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं। तस्नीम, ऑप्शन बी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इसका गलत जवाब है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आप बहुत अच्छे से जवाब दे रही थी, सोच समझ के आपने इतने सारे जवाब दिए और यहाँ पर आके आप थोड़ी कंफ्यूज हुई और ये जवाब गलत हो गया। बट इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आप और नॉलेज हासिल करेंगी और हमारे अगले सीजन्स में फिर से पार्टिसिपेट करेंगी।
जी।
क्योंकि आप हमारा लेवल 2 कंप्लीट नहीं कर पाई, इसलिए आप हमारे शो से लेवल 1 की इनामी रकम ले जाएंगी जो है ₹1000। ये है आपकी लेवल 1 की इनामी रकम। कंग्रेचुलेशन।
Thank you.
नाज़रीन, इसी के साथ आज का हमारा सफ़र यहीं पर मुकम्मल होता है। हम आपसे मिलेंगे अगले हफ्ते एक और इंटरेस्टिंग एपिसोड के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए Channel WIN. खुदा हाफिज़।